कि के अभी थे कि कि के इस पटांच तरों कि का यू थे इस फिए ऐर लाइब नाओ सभी थे ला चे याद अपा यू यू एस विए लाइब नो हलो यह स अभी आ ज़िए फटा फट आ ज़िए भाई या यह मुझे पत्ता है बहुत लोग इस लक्षर में शायद ना आय ठीक है ने क्योंकि उनको आता होगा, यह फिर उन लगने इसको ओप्शन में छोड़ाओ को लेकिन जिसने इसको प्शन में छोडा उसको पाप लगेगा, बहुत पाप एक है ओर शर्थ एक ही है वह शर्थ क्या है फटा-फट पुछो सर क्या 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 यह फिर सी बोल दो हाँ अभर चले का सर मनजूर सब मनजूर सर इंटरो सम्रुद्धी क्रिष्ट्ट आ यहलो एलो चालो शेयर कर दूमाने लगे सब लोग इसालिए लो एब्रिवान न्यू स्टुडेंट सर ओके प्रतीक एलो वेलकम टू ग्यान लैप आ जाईये फटाफट पर चालो टेलेग्राम पर शेयर हो चुका है बच्छे आ जाएंगे कहां जाएंगे आएंगे यहां पर सुल्तान भी देख रहा है ओके लिए ओएंसी सर मैंने करीब सारे बस डेरिवेशन क्या कितने मार्क्स मिलेंगे मुझे बेटा डेरिवेशन तो बहुत कम आते हैं एक आर में हो जाएगा ना नहीं बेटा हां देड़ गंटे में हो जाएग आप लोगों को पी टाइप और एंटेप पता है तो फटाफट हो जाएगा अगर यह नहीं पता पी टाइप क्या होता है तो थो थोड़ा सा तकलीफ हो जाएगा तर मैंने अभी तक कुछ भी नहीं पड़ा फिसिक्स का पड़ो फिर पाइम है पढ़ लोगे वन शॉट ले लोगे साथ बरिदर खतम हो जाएगा कि अरक शॉट करें प्रडवड बोलो स्टाइप करें सबसे पहली बात यह चैप्टर दिखने में हाड है लेकिन हाड नहीं था अप तो सभी चैप्टर में यह बोले हो अर चैप्टर में आप यही बोलते हो यह चैप्टर इजी है इस तो यह लास्ट चेप्टर है अपनी फीजिक्स का क्लास 12 का वन शॉट लेक्चर है इसमें इसमें सिर्फ एक ही टॉपिक डिलीटर है जीन डायोड और बाकी सार आपने को पढ़ना है जो बच्चा जो बच्चा इसको छोड़ किया जाने वाला उनके लिए मैं फटाक से बोल प्लीज इसमें से सिर्फ एक चीज़ कर लेना लॉजिक गेट छोड़ दो कोई दिक्कत नहीं है और जो यह टॉपिक कर रहा है जो सेमिकंड़क्टर कर रहा है लॉजिक गेट उनको करना है कंपल सरी अच्छे करना है ट्रूट टेबल डायग्राम सब कुछ उसके बाद में जो अमरे पास तिन डिवाइस है ना सोलार सेल्फ यह अपना फ्रोट डायोड एलेडी वह तीन में से कोई ना को एक आपको पूछेंगे वर्किंग डिमेरिट्स एडवांटेजेस यूजेस एकसेटर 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 तो वह आपको करके जाना है ठीक है बाकी हो गया र सेमिकंडक्टर स्टार्ट करें तो क्लास 11 का सेमिकंडक्टर क्लास 12 के सेमिकंडक्टर के लिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत ज़दा इंपॉड़न है कैसे सर क्लास 11 पे अपने सेमिकंडक्टर मतलब क्या सेमिकंडक्टर के टाइप पी एन जंक्शन क्या होता ह है यह सारी पड़ाइय गई थी ऑपने पड़ी थी यह पता नहीं पता लेकिन पड़ाया गया था आपको तिक है अगर याद है तुक बहुत याद नहीं तो फटाक्ष अपन इसको रिकॉल करते समिकंडॉक्टर क्या है पहले हुआ करते थे conductor और इंसुलेटर अभी conductor इंसुलेटर पर अपने घुसने आले conductor हुआ करते थे लेकिन इनके बीच में जो लाई करता है यह property जो conductor की property भी लेके चले और इंसुलेटर की प्रॉपर्टी भी लेके चले उसको मुलग बोलते है semi conductor semi मतलब half पहले वो conductor की जैसा एक्ट करता है फिर इंसुलेटर की जैसे एक्ट करता है ठीक है आपने यह बोल सकते है यह जिसकी property क्या करती है in between conductor और इंसुलेटर के बीच में लाए करती है खत्म उसके major डो टाइप होते है एक होते हैं intrinsic और एक होते हैं extrinsic semiconductor intrinsic मतलब pure form of semiconductor eccentric eccentric मतलब X आगया एकसेंट्रिक मतलब एकसटरनल कुछ अपन मिला रहे है प्योर में so intrinsic में कुछ मिला Army up bipartisbury semiconductor होता है वो फ़इस मिलते हैं पर instant के इंप्याटी इसमे चीज़े मिलता हमें js misma material यॆ naw चुनते जाओ शुनते जाओ काण खोल कर सुनते जाओ फीट में 유튜ína है फ्यान devast चैप सॉनेंगे ःधोर ख़ें वे मतलब को यहां ना चिए एक लेक्रन होता है क्रोल मतलब पॉजिटिव चार्ज खतम यह फिर बोल सकते होल मतलब क्या absence of electron नहीं होता है तो वहाँ पर होल होता है बस आपको इतना याद रखना है अभी जब ऐसा अपने आपके पास सिलिकन है क्या है सिलिकन है ठीक है बेसिक में थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आपका पूरा और एक और ट्राइवेलेंट एक होगा पेंटावेलेंट एक होगा ट्राइवेलेंट पेंटावेलेंट में पाच है अपने पास ट्राइवेलेंट में तीन है जब पाच मिलाओगे एक दो तीन चार इसके पास अल्रेडी है जब पेंटावेलेंट मिलाओगे तो एक दो तीन और बचेगा एक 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 मॉलिकूल की बात करें आप लोग देखोगी बहुत सारे एक्सेस इलेक्सेस हो जाते हैं तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं वह बन जाता है अपना एक सिलिकन है उसमें पेंटावलेंट इंपरिटी मिलाई इंपरिटी मिलाने के बाद उसके पास ज्यादा इलेक्ट्रों बचे इलेक्ट्रों ज्यादा मतलब नेगेटिव चार्ज ज्यादा नेगेटिव चार्ज का एन नेगेटिव का एन तो क्या बन गया एन टाइप कैसे बनता है ट्यार्ट ए यृटल रखने आपको टीटाइप में ज्यादा क्या होते हैं एलेक्ट्रों की ज्यादा होती है और मेज्यारीटी मतलब ज्यादा टाना इसान मेज्यारीटे साथ जीता है ठीक है वोटिंग के साथ जिता ज्यादा वोटिंग के साथ मैनृरीटी मतलब क्या मैद अभी गया है ठीक है, आफिल जीत तो नहीं वोलसकते है, यहाँ पर अपना मतलब के आसर positive होना चाहिए positive मतलब होल्स होने चाहिए ज्यादा इसमें कैसे रहांत के पास एक तो एक तो रह गई एक जगा रहा गई तो यहाँ पर सिमेटिक लिए होल भां हो जाता है यहां पर यहां पर एक्षेस हो क्या म arguably और यहां पर एक्षेस्स किई इसको क्या भूलतता है थे ऐसे बनता है इसे कि यहां पर ज्यादा क्या होते है यहां पर होल्स ज्यादा होते है और एटे अचलियर बोलो survivrat killing ख्रशेट दीन कले फिटा गब ब्रम्नंद यहां अधिन हर आरी बाप परफेक्ट यह शक्रेंर बोल करने बताईए जल्ली जल्ली बोलो भया अपने पास टाइम नहीं है बेसिक से पड़ा रहा हुआ फटा फटको लो वेरी गुट चलो ये इस ने ने तो फिर से पीछे जाओ और फिर आ गया न on a फिर हम लुक्त समझेंगे की से समझ में आ गया एंट टैप समझ में आ गया फि ए जंक्षन क्या होता है फटाग से इसको देखते हैं मतलब स्वीच स्वीच चलो बहुत अच्छे तो p-n junction क्या है एक simple धेखो जब हम लोग P type और n type को मिला देते हैं यहाँ पर n यहाँ पर p तो p-n junction यहाँ पर लेलो अच्छे लेलो यहाँ पर p लेलो यहाँ पर n लेलो कोई दिक्कत नही continuously कि हम लोग नहीं क्या किया जब P को और N को मिला दिया तो यहां पर एक बन जाता है बीच में जंक्षन क्या बन जाता है जंक्षन बन जाता है और यहीं हमारा बन जाता है पूरा इसका complete formation यहां से चोड़के यहां पर जाएंगे और जब वह यहां से चोड़के यहां पर जाएंगे वह एक जंक्षन के करेंगे यहां से उड़के यहां पर चले गए तो अपने लेक्ट्रों से यहांपर आ जाएंगे और यह히्ऐ बन जाएंगे होल। यहां पर बन जाएंगे बन जाएंगे मंने च्mud trabajar यहां पर बहुत सरे अपने सा इलेक्ट्रॉन है अभी सेकेंड कहाणि सरंदल परवेड ऐस्न फयाल मतलब एपने पास यह समझञे एक्स्टर्न सपलाई मतलब सर इसको अम लोग में लगा दी बैटरी जका दी invite जब यह बैटरी लगा रहे हो इस बैटरी लगाने को क्या बोलते है हम लोग इसको बैसिंग कर एक क्या कर जो टाफ न पुर्वरड बाइसिंग का करें लगा है positive N say negative तो हानी खतम पिसे लगाया positive N से लगाया नेगेटीव यह बन गया आपना forward by basic आपे देखं़ ऊजुने इसके अंदर क्या करेंगे रिपल करेंगे तो यह क्या करेगा इसको पुश करेगा कौन किसको पुश करेगा सर यह जो पॉजिटिव टर्मिनल यह इसको क्या करेंगे पुश करेंगे अंदर की तरफ और यह जो डिप्लेक्शन लियर है यह डिप्लेक्शन लियर को कम करने की कोशिश करेंगे क्या और यही ब्रेक करना अपना एम क्या है कि इस डिफ्लेक्शन लेर को ब्रेक करना है तो जब आपन इसको पॉजिटीव और इसको नेगेटिव लगाएंगे पी को न जब लगाएंगे तो फारवर बाइसिंग बन जाएगा और इसके बीच का दरुआजा खुल जाएगा के लिए अपना डायोड कभी चालू होगा जब वह फॉरवर्ड कंडिशन में होगा अब इससे रिवर्स कंडिशन क्या है यह देखो यह है रिवर्स कंडिशन पी को बनाया नेगेटिव से एन को लगाया पॉजिटिव से पी को लगाया नेगेटिव से एन को लगाया पॉज है वो इस positive की तरफ attract होंगे तो यह रास्ता तूटने की जगह यह रास्ता बढ़ रहेगा यह बढ़ेगा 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 तो इसका मतलब क्या है इस टाइम पर कोई भी इंडक्षन नहीं होगा यह रास्ता में तोड़ना है तभी अपने यहां से भाग बाएंगे और यह रास्ता तोड़ने के लिए कितनी एनरजी लगती है कितनी पावर लगती है या फिर मैं बूलू कितना पोटेंशल लगता है तो अगर आपको याद हो तो आप लोग ने पोटेंशल लगता है सिलिकन का बना हो तो 0.7 जरी में यम का बना हो तो 0.3 बोलो बात क्लियर यह हो गया आपका पूरा कंक्लीट बेसिक यह यह बोलो यह माही नहीं गेमिंग है जाल बहुत बढ़ यह बहुत अच्छे ख्लीयर एक टर बूल दो क्लियर ख्लीर जिनको क्लीर नहीं हो रहा है फिर से जिनको क्लीर नहीं हो रहा है मौं को यह की रिक्वेस्ट करूंगा जाए ये यूटूब चैनल पर ही जाकि सर्च करिए सेमी कंड़क्टर अजय पटेल सर्थ आपको मिल जाएगा येस सेमी कंड़क्टर कंप्लीट मिल जाएगा अभी आते हमारे इंट्रॉडक्शन में यही मैंने आपको पुरा इंट्रॉडक्शन दि मतलब उसके अंदर से कुछ भी फ्लो नहीं करता है और रिवर्स बाइसिंग में क्या होता है डायोड एक्ट एजर ओपन स्वीच मतलब उसके अंदर से कुछ भी फ्लो नहीं करता है तो अभी एक इंपर्टेन्ट डायग्राम कहां यह आपका इंपर्टेन्ट डायग्राम ढोड़्यों के लिए पूछब सकते हैं ब्रांस्फोर्मर क्या है में हम लोग ने देख लिख लोरतुट्र टो डिवाइस इवाइस विचेव यूज्ट रूद ऊंचिवाइस इस वंतनी पंख वराइस दिवाइस इन्टोथ ईस रेटी फायर को डीसी में करता है मलब जो आपके घर में पावर आ रही है उसको डीसी में करता है बेस्ट एक्जम्पल सर एक्जम्पल तो तो अपका 있으र अपके सौकेट तक तो एसी सप्लाय आता है लेकिन उस सौकेट की पाद जब लगाते हो चार्जर को इससे लगाते हो बैटरी अंदर है तो आपको क्या होगा आपको वह एसी को करना पड़ेगा डी सी में तभी आपकी बैटरी चार्ज होगी तो उस चार्जर में या फिस मोबाइल के अंदर एक ऐसा सर्कृट होगा जो यह हो गया अपना अभी प्र क्यूत आतम की मिलता है यहा पर मशचान सर्कृट मिला हमें हमें आओट्पूट मिला पलिँग आउटपूट यह फिर बोल सकते हो कुछ ऐसी कंपोनट प्रेजेंट है प्रेजेंट यहाँ तो है लेकिन अटी सी नहीं है यह क्या है यह क्या है यह यह उसको प्रडी सी प्नाने के लिए विए यूज फिल्टर कौन सा फिल्टर यूज करते हम लोग यहां पर आपको मिला है 9 V, यहां पर आपको मिला है 9 V, लेकिन आपको जो चाहिए 12 V चाहिए आपको, आपको कितना लगेगा 12 V ही लगने वाला है, तो अब यह रेगुलेटर क्या करता है, अपको आपका desired output देता है, बात clear, चलो, आगे चलते हैं सब्सक्राइब निकाल लो अपन पड़ते हैं तो मैंने स्टार्टिंग में आपको बला था यह चैप्टर में सिखाऊंगा तो इसमें जो ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर जो टॉपिक है उसका मैं बेसिक सी बताने आला हो अगर उसका डिटेल में देखना है ट्रांजिस्टर एज एप्लिकेशन और वह आप लोग देख सकते हो तो आदे से ज्यादा बच्चे यहां पर छोड़के भाग जाएंगे ट्रांजिस्टर का मैं बेसिक बेसिक साली चीदे बता दूँगा और उसकी जो आगे कहानी है वह उसके लिए मैं आपको एक रेफरेंस वीडियो दे दूँगा वह देख सकते हो क्योंकि ट्रांजिस्टर बहुत बार ज्यादा नहीं पुछा जाता है आपके बुक में ट्रांजिस्टर की कहानी पुरी उल्टी दी गई है अब जो नाम है ना ट्रांजिस्टर का नीचे दो टाइप हो ते ट्रांजिस्टर के वह उल्टा उल्टा नाम दी है तो ऐसे बच्चा पगला जाता है तो ट्रांजिस्टर नहीं सिखाने लाँ मैं पहल लिस्ट अविलेबल है येस वही कर रहा हुए इंपर्टन समझा देता हूं तो रेट्टी फायर के दो टाइप सोते हैं इतना डाइप सोते हैं सर आफ एव रेट्टी फायर एंड फुल वेव रट्टी फायर अभी नाम में देखो न अरे आधिस से ज़्यादा कहानी तो नाम में रखी है ठीक है कौन बोलता है नाम में क्या रखा है नाम में ही सब कुछ रखा है यह लिख लो नाम में ही सब कुछ लिखा है आजे सर ने बोला था और हाँ सची बात है से नाम पढ़ो गए तो आधे से ज्यादा कहाने आपको समझ में आती है हाफ मतलब अपने को मिलने डिसमें यह होगी तोगी मतलब कि मिलनेफ ऑन को चीजे मिलने में कहते हैं Oreo के ड IX यह क्या होता है मैं आपको पताँ डिवाइस which is used to convert ac into dc प्रीक है और यह जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग रेटिफिकेशन बोलते है ओके और रेटिफियर क्या एक डिवाइज है रेटिफियर क्या है एक डिवाइज है अभी रेटिफियर को कैसे बनाए जाता है रेटिफियर इसमेड बाई यूजिंग डायोड तो ड से तो इसमें दिखना है ध्यान से सुनना सबसे पहले रेटिफियर का मतलब है क्या होता है तो और लिखेंगे कि देखते थे हम लोग उसको एक्स्पेन करेंगे और लास्ट में हम लोग वेफ्वार्म उसका वेफ्वार्म और आपको यहाँ पर दो से 3 क्या से examiner दे देगा circuit diagram waveform is compulsory for this topic लिख लोग आई पर तो भी यह देखो क्या मिला है सबसे पहले यहां पर हम लोग ने लगाया transformer क्या लगाया सर लगाया transformer और transformer से यहां पर लगाया input यह क्या है अपना input AC supply इसको हम लोग AC supply बोलते हैं क्या अरने करते है डायोट के साथ और यहां पर लगा होता है अपना load यह अपना load होता है अभि इसलुẫn हम लोग लिखते है यह डायोट अभी ध्यान से समझद ना देखो यहां पर अभी AC supply है आप यहां बनाते हैं एक input और एक outlook इंपुट वेव developed इंपूट बनाते हैं input and output तो input कैसा दिखता है sir AC है न तो ऐसे ही दिखेगा sir पक्का ऐसे दिखेगा na AC है तो ऐसे ही दिखेगा sir very good बहुत बढ़िया जिसने नहीं बोला भाईया जाओ पड़ाई करो तो यह AC हो गया अभी हाफ यह क्या दिखेगा देखो During first positive half cycle During first positive half cycle a will become positive and b become negative तो पहली half cycle के लिए terminal a, point a और point b यह क्या बन जाएंगे a and plus and minus respectively अभी यह plus बन गिया यह डायोड है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर plus आया और यहाँ पर ऐसे जाके यहाँ पर already minus आजाएगा पराबर है तो क्या यह काम करेगा क्या यह काम करेगा अगर इसको मैं ऐसे निकालके दिखाओ तो क्या आप मानोगे देखो इसको मैं ऐसे निकालके दिखाता हूँ इसको मैं ऐसे निकालके दिखाओ अब बोलो यहाँ पर positive है यहाँ पर negative है तो यह क्या बन गया यह क्या बन गया इसा मिलेगा वेफ और हाफ सैकल यह जो डायोट होता है इट स्टार्ट कंडक्टिंग फिर उसके बात में क्या होता है कंडशन हो गया यहां से चलते यहां पर आ घिआ इसका मतलब यहां से मिंस आ और यहां से टिपिक टिपिक यहां पर प्लस आ गया तो ऐसे टााइम पर क्या अपना डायोइट चलेगा नहीं चलेगा क्यों धिया रिवर्स् क्यों नहीं चलेगा क्योंकि यह रिवर्स बायस हो गया क्या हो गया इसका मतलब कुछ भी नहीं होने वाला तो यह 0 रहेगा यह 0 रहेगा फिर क्या आ गया फिर पॉजिटिव आ गया तो यह पॉजिटिव हो गया और फिर क्या हो गया फिर यहां पर अपना आ गया पॉजिट चाल लो गया मतलब यह फारवड बाइस हो गया वह यह कंड़क्ट करेगा यह हो गया आपका हाफ फेव रट्टी फायर की कहानी यह हो गया अपना हाफ वेव की कहानी कि यह यह वेरी गुड चलो बहुत बढ़ी हाफ यह समझ में आगे सबको यह देखो बाकी रीड कर लेना आपका आपका कहानी इंपूट और आउटपूट ओके चलो अभी हाफ में कुस तो प्रॉब्लम थी हाफ में अपन आधी जो वेव है जो नेगटिव वेव है वह यूजी नहीं कर पा रहे थे तो अपने को क्या करना पड़ा अपने को उसकी एफिशेंसी बढ़ाने के फिर आया हमारे पास फुल वेव रेक्टिफायर क्या आगे हमारे पास फुल वेव रेक्टिफायर तो सर फुल वेव रेक्टिफायर क्या है वही कहानी अभी फुल वेव रेक्टिफायर फिर से क्या लिखोगे एक्स्प्लेव रेक्टिफायर मतलब क्या फिर लिखोगे इ current flows from same direction एक्सेटरा एक्सेटरा हम लोग इट कंसिस्टेड ऑफ टू डायोट्स जो कंड़क्ट करता है एक करता है पॉजिटिव हाफ सैकल में दुसरा कंड़क्ट करता है नेगडिव हाफ सैकल में तो इसका डायग्राम देखो कैसी आता है चार से पाच मांक से बिटा इसको में लोग बोलते के ऐं तर टेप्ट ट्रांस फॉर्मर मतलब इसके आउट पूट में तीन टर्मिनल होते हैं जिया यहां से आया यहां पर एक डायोड लगाया डायोड का कर्णेक्शन बहुत इंपॉर्ट एहांपर दीवन और यहां पर एक डायोड लगाया देवन दोनों का facing देखो कैसे है line line दोनों same same बना रहे हो D1 D2 और यहां पर अपन बाहर निकाल के रख देंगे इसको हम लोग कर देंगे short ठीक है और यहां पर अपन output लेंगे ठीक है देखो यहां पर कचला दिखेगा भी यहां ऐसे बना के दिया आपको यहां से निकाल के बाहर दि direkt पराबर है अभी देखो इसको मैं ऐसे बना हूंगा यहां पर मैं यह बना देता हूँ तर यह right है यह output है यह output हियह आउटपुट लेंगे अबन कि और लेक आजो गे तो भी चलेगा यहां है कि यह हो गाही है फिर से अभी क्या होगा सर पॉजिटीव हाफ साइकल पॉजिटीव हाफ साइकल में वह कहानी होगा धोपने को दे दिया है ने फितनes होगा पॉज़िरिव असे होगा हैm देखो यह से बनेंगे यह क्या होखा नेगेटीव और यह नेगटीव है जोड़ दो घ्यांँ से त्वै nam अभी बता कॉन सा डायोड कंडकि करेगा नेगेट करें tip को जो कि पॉलो यह रेखो यहां पर पॉजिटिव गया यहां पर पॉजिटिव आ जाएगा यहां पर पॉजिटिव आ जाएगा बता तो क्या हो गया आपका डीवन हो गया फॉर्वड बायस एंडीटू हो गया रिवर्स बायस तो अभी बताओ करन कैसे चलेगा ऐसे चलेगा यहां पर आए आपन नहीं सकता वह जाएगा यह से जाएगा तरही सी Caroon समझ में आ गया वह से पी जाएगा से क्यूह से और आर से सी यह अपना करन धाड दीरेकशन हो जाएगा ठीक है तो यह फॉर्स्ट पॉजिडिटिटिफ हफचाल में हो गया अपन यहां पर निकाल लेते भाया तो आजा फर्स्ट पजिवडिव साफ सेकल के लो हो गया थोड़ा सा वेफर्म समझ लेना थोड़ा सा आधा तला लाइना दा है आप लोग लोगे मुझे पता है यहां पर यहां पर दो निकालते हैं यहां पर डीवन यहां पर डीटू यह अपना इंपूट है तो अभी किस सेस्ट आगे चलते हैं नेगी अदम करो अभी इपीक टिपीक टिपिक टिपिख टिपीक टिपिक टिपिक नेगेटिफ तहसी क्या होगा समझे यह कर यह सब्हों सब्सक्राइब करेंगा यह सुक्त सब्सक्राइब अपर यहां रास्ता बंद हो यहां से ऐसा याएगा फिर अपना पात करेगा करें प्र यह उसका पाथ होगा यहां पर यहीए नहीं आ काम कहां नहीं अनिंहें करेगा यह काम करेगा और फाइनल जो i wanna कैसे होगा यहां पर दीवन ने काम किया यहां पर डीटू नेकाम किया अपने को क्या मिला क्लियर है क्वोलिय यह हो गया आपका full wave ratifier का कहानी मुझे पता है मैं थोड़ सा फास जा रहा हूँ रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको दो बार सुन लेना तो आपको मज़ा आ जाएगा आपके चलिए डिसडवांडेज पढ़ लेना अभी रिपल फेक्टर क्या होता है रिपल रिपल यहां पर आपने को आउटपूट मिला था रेट्टी फैर का उटपूट उसमें ऐसा कुछ दिखा था अपने को इसी को लोग बोलते है रिपल्स क्या बोलते हम लोग इसको रि यहां पर इसका फोर्मूला है रिपल्स मतलब जो अपने पास इंधि में क्या रहे है रिपल्स को मैं क्या बोलते है रिपल्स को मैं अटा ना क्या है हotz C नहीं तो इसमें कुछ अपने Si component present तो isश Alles couple in कि हमें करना है तो आरपल्स होती है सबार आपको तो यह यह सथाम्फटरे में होते हैं अगर यह पॉछ सकते हैं शचले पनलब ग्रौन थक जो यह ब्याइक प्रेज़न होते हैं डी से मैं एसी कंपोनेन प्रेजंट होते ड के लो आगे चलते हैं मैंने पहले बता दिया था एसा आउटपट इसका इसका मिलेगा इसका यह मिलेगा इसका आउटपट में एसस मिलेगा प्योर डीसी मिलेगा तो यह फिल्टर क्या करता है फिल्टर ली मूँव्स ते इसे कंपोनेंट्स प्रेजेंट कि एची कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन देशी वेभिस सब्सक्राइस पर फेलाल सब्सक्राइब कि एक तो क्या करते हैं बिल्टर कि फिल्टर अपना वेब समय के meditate यहां पर हम लोग सीखने आले तो यह क्या करता है उसको यूज करता है किसको एसी एक कंपोनेंट्स को ब्लॉक करता है और डीसी कंपोनेंट्स को अलाव करता है क्या करता है यह कपैसिटर कैपैसिटर इस यूज्ट यहां बदे को लिखके दिया है लिखके दिया है सब कुछ लिखके दिया है एक पैसिटर इस यूज्ट तो ब्लॉक एसी एंड अलाव केपैसिटर का कहानी हो गया है लिए कंपेसिटर की कहानी का काम करता है 총 पे काम करता है ये करता है किसे कतियों आए ये बहुत बड़ेंद नहीं करता है चले आगे बहुत अच्छे आभी हमारा में चीस चाल होता है जो एक्जाम में आने के चांसेस है स्पेशल परपस जंक्षन डायोड अगर पता हो तो इसमें हाट डालना बच्चा लोग डायोड नहीं पता तो फिर इसमें प्रॉब्लम हो सकती है तो डायोड एक स्पे पमें और लास्ट एली एली तो सब लोग ने देखि होगी आपके घर में दिवाली में लगाते हो ना तो वह सब्चाइब आपको डायोड दायोड दैएओ दिख रहा है तो इसमें अपन डायोड का प्रिंसिपल करते है मतलब सेमी कंडॉक्टर रिवे यहां पर अपन इसल डायोड तोलार सेल एंड एलेडी इन तिनों में से एक कोश्चन पूछ सकते हैं बोलो चले आगे पहला फोटो डायोड नाम में देखो ना फोटो डायोड फोटो मतलब क्या बच्पन से पढ़ा फोटो मतलब लाइट लाइट से चलने वाला जो डायोड होता है उसको हम पहलों क्या बलते हैं फोटो डायोड ऐलेट से चलने वाला डायोड को फटो ट ऑर डायो Wes स्पेस्षील टॉफ पे जंचन डायोड वीच कनवर्ट लाइट एनजी इंटिउवलेट्रिकल आश्यू करता slipped सोलार सेल क्या करता है आज तक हमको सब जूट बोलते थे क्या कि सोलार सेल लाइट को करता है और यही यह भी तो वही काम करता है क्या मगज प्रॉब्लम क्या है इसका कोई स्लूशन है क्या हम लोग आज तक गलत पढ़ रहे थे या फिर हमें कुछ गलत पढ़ाया या ऐसा कुछ है क्या नहीं तो दोनों में डिफरेंस है ज्यां देंगे डिफरेंस क्या है फोटो डायोट समझ लो जब सोलार सेल आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कि यह दोनों अल पारेट करता है इसके अलग-अलग नाम है फोटो डिटेक्टर फोटो सेंसर और यह अभी इंपोर्टेंट पॉइंट है हाइलाइट कर लो इसको इट और इसका सिंबल यह इसका सिंबल है light arrow अंदर आते हुए दिखाना अगर arrow गलती से ऐसा दिखाया arrow गलती से अगर ऐसा arrow दिखाया तो यह किसका symbol है यह symbol है LED का light emitting light को बाहर फेक रहा है light को बाहर फेक रहा है और light अंदर आ रही है दोनों में difference है क्लियर अभी इसका schematic structure diagram है schematic diagram है इसमें क्या कर दिया आपको यह diffusion mask है SIO2 का ठीक है इसके ओपर coating लगाई जाती है यहां पर P region है यहां पर N region है तो यह आप लोग basic है यह आप लोग देख सकते हो schematic diagram है यह बनाना है तो बना सकते हो नहीं तो यह आपका practical diagram यह प्रैक्टिकल ऐसा यह component आपको मार्केट में मिलेगा component यह आपको मार्केट में मिलने आला है तो चलो इसका major क्या वर्किंग यह है तिक हो schematic बनाने किसी को reverse bias P से negative N से positive यह क्या बन गया reverse bias condition light गिरेगी तो light अपने साथ क्या लाती है light अपने साथ लाती है electrons and holes pair याद रखना light क्या लाती है अपने साथ electrons and holes pair जब यह इसके उपर गिरती है तो अपने electrons and holes अलग-अलग हो जाते है ठीक है वह अलग-अलग हो जाते है रिस्पेक्टिवली और यहां से अपना एक supply और यहां से अपना दुसरा supply निकल जाता है और यहां से अपने को क्या मिलती है light हमारी convert हो रही है कि आपने देखो नहीं से पोजिडिव चार्ज नीकल गए निकल गए जैसे यह निकल गए मतलब क्या हो रहा है है अपने गार्टन कर रहे हैं और अपने पास पॉटेंशेल और क्रेंट मिल रहा है यह रहा है ताहानी खतम इन खतम इतना ही है perfect Cartoon Gamer एये वाला डाय करे में इम्मोर्टेंट है इनुछ pulse अगर फूर कियुत फूंचा वर्किंग कंस्ट्रॉक्षन कुछ भी विशे वाला इम्मोर्टेंट है यह वाला बनाना नहीं बनाना है 110 पसंट और अगर हिम्मत है अगर चैप्टर पढ़ रहे हो तो अगर यह याद हो तो यह निकाल सकते हो याद ना हो तो भी चलेगा अगर याद हो तो भी चलेगा नहीं हो तो भी चलेगा ठीक है यह कंस्ट्रक्शन में निकाल सकते हो नहीं गेमिंग बेटा नहीं चले आगे चलिए सर बहुत बढ़िया इदम इजी हैं फिर से मैं बतारो देखो क्या होता है जब लाइट गिरती है डायोड के उपर यह पी और यह एन सबसे पिले रिवर्स करो इसको तो इसको लगा दिया नेगेटिव इसको लगा दिया पॉजिटीव यह रिवर्स कंडिशन हो जाते हैं तो वह पर अपने को रिवर्स करेंट मिलता है ज्यादा लाइट गिरेगी तो ज्यादा करेंड मिलेगा कम लाइड गिरेगे तो कम करेंड मिलेगा और जब लाइट नहीं होती है जब लाइट नहीं होती है तब भी एक करेंड फ्लो करता है उस करेंड को हम लोग नाम बोलते है डार्क करेंड उस करेंड को हम लोग क्या बोलते है डार्क करेंड छोटा होता है ठीक है reverse current छोटा होता है बहुत तो यह हो गई कहानी अपनी पूरी वर्किंग की थेयरी में यह लिखना है बटा कि जब लाइट गिरती है देखों यहां से लिखना थेयरी यहां पर पढ़ना है इल्युमीनेटर मतलब उसके पर लाइट गिरा है इंसिडेंट होल इलेक्ट्रों पर जनेरेटेड इन दी डिफ्लेक्शन लियर इसके जो डिफ्लेक्शन लियर में है फिर एनरजी इंसिडेंट फोटॉन शूट बी ग्रेटर दन दी बैंड गैप बैंड गया कि अपना इलेक इलेक्टरोंस एक तरफ चले जाते हैं एक टरफ चला जाते हैं क्यफ़ के पास कर आए ट्रिफ च्रन करता है तो जयादा सेड़ा घिरा गोगे तो एधा जstar करेंट बनेगा तो तो रिवर्स करेंट on photodiode depends on the intensity of light ज्यादा light तो ज्यादा current तो जो current होता है किसके पर depend करता है light के पर depend करता है इसको हम लोग control कर सकते है by controlling the concentration of minority charge carrier अभी इसमे current क्यों फ्लो करता है current flow करता है रिवर्स कंडिशन है तो रिवर्स में current किसके वज़े से चलता है minority charge carrier के वज़े से इसमें current चलता है हो गया कहानी खतम और यह उसका हो गया वी आई वी characteristics आई वी बोलो वी आई करेंटरिस्टिक्स बोलो खतम येस ठीक है और यह डार्क करेंट की कहानी में बता दी यह वेफ़ॉम है यह characteristics है यह इसको आप लोग ख्याद कर सकते हैं रिवर्स में ही चलने वाला है येस और यह light के साथ graph दिखा है किसके साथ light के साथ वह वी आई characteristics है यह relation बता रहा है वह वह वी आई characteristics के लिए आएगा वैवाव और यह relation between current and light ज्यादा light तो ज्यादा current खतम ज्यादा light तो ज्यादा current अभी यहां से graph क्यों चल रहा है जब light नहीं थी तभी एक छोटा current चल रहा था तो इसको dark current बोला था अभी dark current है तो resistance भी होगा बराबर है और resistance का formula क्या होता है वोल्टेज अपन करेंट तो वही है वोल्टेज अपन करेंट तो रहा डाक रजिस्टन्स नाम भी है तो वह आप लोग देख सकते हो यहां से यसा जैसे लाइट बढ़ेगी current बढ़ेगा और एक value के बाद जाके वह saturate हो जाएगा क्या हो जाएगा एक saturation हो जाएगा चलो बहुत बढ़िया यह देखो dark resistance वोई voltage अपन करेंट येस चलो advantage, disadvantage यह by default आपको पढ़ना है ठीक है क्या-क्या पढ़ना है आपको by default advantage याद ही करने पढ़ेंगे ठीक है disadvantage उसमें explanation तो कुछ है नहीं and application application बोलो users बोलो कुछ भी आप बोल सकते हैं ठीक चलिए बहुत बढ़िया अभी आ जाता है इस तरफ solar cell solar cell मतलब क्या solar cell का दूसरा नाम है photovoltaic cell क्या है दूसरा नाम photovoltaic cell आपने उपको ने देखा होगा यह रिक्वाइसा होता है बहुत सारे च्छतों पर बहुत सारे इसको अपन बैटरी लगा के काम नहीं करवाते हैं अपन क्या करते हैं यह अपने पास डायोड है इसके ओपर लाइड गिरेगी और यहां से अपने को डायरेक्ट पॉजडिव और नेगेटिव मिलेगा कहानी खतम कहानी खतम इसको नहीं अपन फरवर्ड बाइस कर रहें करना ही रिवर्ड बाइस कर रहें कोई भी टाइप की बाइसिंग नहीं है रिकवाइड लियर तो यही डिफ्रेंश है यही होता है यहीज़ु क्या करता है यह बहुत सरी हूंग आप लोग पॉटो थर्मल डिवाइस देखे होंगे बहुत चारे सोलार हीटर्स आते हैं क्या होते हैं सोलार हीटर्स थीक है सोलार कुकर्स आते हैं आप लोग ने नौवी दस्मी में बढ़ा होगा तो अब लोग करेंट और वल्टेज जब अपका जो डायोड है वह कैसे रिस्पॉंड करता जै भड़ते जाएगा बढ़ते बढ़ते गवेq वेल्लू के लग खथे वह सब्सक्राज होगरे थोड़ागर करके वो ब्रेकदा ऑं हो जाएगगा तो यह इस रिए मनोग पोलती है मैं यह इस इसका цен का आउटपट हमेसा होता है कैलो की लाइट गिरी अपने को यह पर एक पॉजिटीव और एक नेगर्टीव टरमीनल देता है क arrivé नेगर्टीव और पॉजिटीव टरमीनल देता है मतलब सर मतलब हमारे पास यह DC output देता है क्या देता है हमें तोलर सर ओल्वेस डीसी आउटपूट तो कैसे होता सर केमेटिक डियाग्राम देख लो बहुत इस बनाए जाता है पी टाइप से ऊपर एक अर्-क एंटि रिफ्लेक्टिंग लगा जाती है यह रॉष्णी आए और ठकरा के फिर से चले ना जाए अगर अके चले जाएगी तो कुछ क्या नहीं होगा क्योंकि जीतना जाधा लाइट आएगा जितना जादा वेनरजी बना पाएंगे ठीकिक बना पाएंगे तो लाइट को जाधा से जाधा एब्सार्प करना है इसलिए हम लोग उपर की सर्फेस होती है उसको हम लोग nk reflecting कॉंटक्स से बना जाता है सीयं है फॉरंड बाइक कंटर मनले यहां सेफ़न त्वैन रहें यह इंए में इने ऐ आउटपट मिलेगा इतना इन यह गय् Shiny सकते ओं इन भी टाइप इन िसकेर इंट अचीज पी टाइप इस तीक ठीक है compare to n-type ठीक है doping देख सकते हो आप लोग thickness देख सकते हो और वो भी आप लोग लेख सकते हो यह anti-reflecting क्यों लगाया प्रोटेक्टिंग परपस के लिए लगाया गया है ज्यादा ज्यादा एनरजी एब्सॉप हो उसके लिए लगाया गया है यह भी आप लोग बोल सकते हो यह principle है यही है कि जब light आएगी एलेक्ट्रॉन वोल्स बर बनेंगे वह डायोड आप यह पर यह अपने एलेक्ट्रॉन से एक तरफ होंगे और अपने को एनरजी मिल जाएगा ओके चालो पड़ लेना यह होता है ओके चलिए या बहुत ही प्यार से बहुत ही प्यार थे बहुत ही प्यार से ये लेक्ट्रॉन होता है फिर बाद में कहां पर ये अर्ट पर टै। से तो मतलब लाइट के वज़ेसे हैं defa अलेटर suck ऑप एक एलग याटेरोंड臘 जम्हा करते है से क्या घृतियुलेट जसे अपने को क्या मिलता है वोल्टेश और करड़ अपने प्रवर दस प्रडूस इन डेसिप्येटेड इन दी लोड जो पावर हमें मिलती है वह हम लोग डारेक्ट इसमें लगा देते लोड में लगा सकते है तो यह सोलार सेल का यहां पर और एक है यहां पर आप लोग देख सकते हो री कॉंबिनेशन होता है और यह बहुत सरे चीज जो जो मैं बोल रहा हूँ उसके पर पूरी विश्वास रखे पूरी श्रद्दा रखे आप लोगो लिख्या जाना और सेम कहानी विए क्रेटरस्टिक्स जैसे आपने लोग ने देखा फोटो देखा इसका भी है पस इसमें क्या होगा इसमें शॉर्ट सर्कृट करेंट ए इन दोनों को मल्टिप्लाइ कर दोगे तो आपको मैक्जिमाम यहां पर इस पॉइंट पर आपको क्या मिलेगा करेंट एंड वोल्टेज मिलेगा चलो बहुत बढ़ी है रहे देखो िइस देखी है रहे रटी लेना युजजश क हांगा यूज़ करथे बैटरी स्टेशन में देखा चार्जिंग बैटरी देखी हों में लेत चार्यश में US पर ही आप लोग सर्छीनी से ओसार इसारे सारे नोधगे हो Theory ने होन्पन ellas लगए होता है बहुत सारा चाम uses है, clear, last बच्चा LED, LED मतलब क्या light emitting diode, जिसमें से light निकलती है बहार, कभी निकलेगी light बहार, जब आप लोग इसको forward बायस करोगे, क्या करोगे, forward बायस करोगे, कभी इसमें से light निकलेगी बहार, clear, light emitting diode is commonly called as diode, which emits light when large forward current passes through it, yes, यह उसका symbol है, बहुत easy है, यह बहुत easy है, क्या होता है, same construction होई है, P type, N type, देखो, N is heavily doped, P is compared to P, LED junction is N case, dope like structure, यह देखो, ऐसा structure होता है, dome like structure होता है, epoxy resin का layer होता है, lens होता है, wire होता है, उसके बीच में reflecting cavity होती है, जहां से light आती है, अभी dome shape क्यों बनाए जाता है, ताकि अपनी light uniformly distribute हो, और ऐसा बनाए जाता है, कि वो अंदर ना रहे light, light बहार जादा से बहार जाए light, अंदर ना रहे, फिर यहां पर anode होता है, cathode होता है, ठीक है, एक बड़ा होता है wire और एक छोटा wire होता है, यह electrode होता है, तो P से positive, N से negative, forward कर दिया, आच्छा, जैसे current flow किया, तो यहां पर क्या है, P side और N side से, यहां पर आके अपने electron whole pair बन रहे है, क्या बन रहे है, electron and whole pair, अभी अपने देखा था light गिर रही है, तो light अपने साथ क्या ले क्या थे, electron whole pair, तो light बनने के लिए भी तो electron whole pair चाहिए, तो यहां पर क्या करते है, अपन री कंबाइन करते है, electron whole pair को, और उसके जैसे light निकलती है बहार, yes, क्या निकलते है, light निकलती है बहार की दरफ, yes, बोलो, आगे चलते, क्या बोल रहे हो, sir, आप कभी मेरा कोई reply नहीं देते, अच्छा, क्या बोला था, पुछा था आपने, कितने पैसे कमा लेते हो, sir, क्यू बेटा, रिस्ता भेज रहे हो, शादी करवा रहे हो, कितना पैसे कमा रहे हो, लाखों करोड़ों में कमा रहे हम तो, भी ना, चलिए, आगे चलते हैं, यह होगे आपका LED, LED को सेमी कंडिक्टर की मदद से बनाए जाता है, अभी आप लोग बहुत सरे, अलग-अलग कलर देखते होंगे, एक ही LED में लाल, हरा, पिला, नीला, आपको ऐसे कलर दिखते हैं, तो वो कैसे बना जाता है, वो अलग-अलग components, अलग-अलग elements को mix करके, आपको अलग-अलग color का effect दिखता है, यहां पर सारे effects दिखा है आपको, यह से कि, अगर आपको चाहिए, देखो, अगर आपको LED is manufactured using aluminum, gallium, arsenide, it emits infrared radiation, अगर आप लोग LEDs को बनाते हो, गैलियम, arsenide, phosphide से तो आपको उसको yellow और red मिलेगा आपको, अगर आप लोग बनाते हो, अब बहुत सरे terminals की भी आती है, LED तो यह easy आप लोग एक कहानी समझ जाओ, कहानी क्या समझ आपको, n-type, p-type, electrons, holes, light गीरी, electrons, holes, compare यह हो रहे, combine हो रहे, combine होने के बद में light निकलती है, पहले में light आ रही है, electrons, hole pair बन रहे है, और वो separate हो रहे है, और अपने को output मिल रहा है, कहानी एक ही है, ठीक है, अलग-अलग tap में use किया गया है, अभी इसका विया क्रेशिक कितना easy है, जैसे ऐसे voltage बढ़ेगा, current भी वैसे वैसे बढ़ेगा, बराबर है ना, जाधा current देरो, जाधा voltage देरो तो जा होता, ठीक है, no warm-up time, टिक क्लिक या चालू, excellent color grinding, उसके बाद में, eco-friendly होता है, उसके बाद में control label, आप लोग brightness कम ज़्यादा कर सकते हो, अब यह LED के बारे में, और क्या बाता हो, अबको में, ठीक है, चलो, I hope आपको यह सारी कहानी समझ में आ गई होगी, अभी चलते हैं हम लोग, last, दो topic बचा है आपना, basics बताने लोग में, transistor क्या होता है, ठीक है, हम लोग कॉन सा transistor पढ़ रहे हो, और last अपना बचेए का logic gate, तो आदे घंटे में अपने topic खतम हो जाएगा, आदा अच्छा बेटा, 12th board exam cancel हो गई है, अच्छा, तो भी पढ़ाना है मुझे, मेरी मर्जी, पढ़ाना है मुझे, येस, हेलो अनूराख, चलो आगे चलते हैं, bipolar junction transistor, सबसे पहली बाद, transistor है, ठीक है, transistor, मतलब, तीन, तीन टर्मिनल वाला रजिस्टर, तीरी बाद, तीन टर्मिनल वाला रजिस्टर, ठीक है, इसके बहुत चरे टाइप्स है, bipolar junction transistor, फिर बाद में, MOSFET, MOSFET, Metal Oxide, semiconductor, transistor, फिर उसके बाद में, मतलब, FM MOSFET, F MOSFET, बहुत सरे टाइप के MOSFET, अवेलेबल है, ठीक है, मतलब, यहाँ पर, transistor, बहुत सरे टाइप के होते हैं, आप लोग यहाँ पर एक बेसिक टाइप पढ़े हो, जिसका आप लोग बोलते हो, DJT, bipolar junction transistor, तो a junction transistor is a semiconductor device, having two junctions and three terminals, तो basically transistor क्या है, transistor में, basically आपको, दो junctions देखने मिलते हैं, और तीन terminal, तीन terminal मतलब, तीन electrode देखने मिलते हैं, वालब, यह तीन terminal device है, जैसे diode, diode में एक junction होता है, दो terminal होते हैं, वैसे transistor में, तीन diode, तीन terminal होते हैं, और दो junction होते हैं, कैसे सर, यहाँ पर देखो, इसको हम लोग 2 diode analogy भी बोलते हैं, 2 diode analogy भी बोलते हैं, अब इसमें क्या-क्या होता है, ध्यान से सुनो, यहाँ पर, the current in the transistor is carried by both electrons and holes, तो जो current carry होता है, वो दोनों के जैसे होता है, electrons और holes के जैसे, इसलिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसलिए हम लोग इसको bipolar junction transistor भी बोलते हैं, और transistor has three doped region, इसके पास कितने region होते हैं, तीन region होते हैं, जैसे हम लोग ने देखा था कि P को और N को मिला दो, तो PN junction बन गया, वैसे हम लोग, जब PNP, क्या बोला मैंने, PNP को मिला देंगे, तो एक type का बन जाएगा, और NPN, ऐसे मिला देंगे, तो एक type का transistor बन जाता है, तो तीन doped layer हम लोग लेते हैं, जिससे हमारा transistor बन जाता है, अब यह देखो, यहां से टर्मिनल निकलेगा, य यहां से एक निकलेगा, यहां से निकलेगा, यहां से निकलेगा, यहां से निकलेगा, तो यहां पर तीन टर्मिनल होते हैं, यहां पर देखो, यह एक junction, यह दूसरा junction, दो junction proof कर दिये हैं, यहां पर भी same, यह दो type होते हैं, transistor के दो type है, एक NPN और एक PNP, mostly आप लोग NPN पढ़ोगे और same आप लोग का NPN की कहानी होती है ठीक है दो टाइप है NPN और PNP अभी देखो दो जंक्षन मेंने प्रूफ कर दिये तीन टर्मिनल तीन टर्मिनल का नाम क्या है उन तीन टर्मिनल का नाम है एमिटर लिख लो कहीं पर एमिटर बेस के लेक्टर अचैनल की अब देखो मैंने क्या हूँ था यहां पर नाम गलत दिया है यहां पर यह आएगा कि यह आएगा यहां पर नाम कि यह सिंबल है सब लोग करेक्शन कर लेक्शन अपने टैस बनाथे सिंबल सर यह को एक बनाएंगे what बनाएंगे क्या बनाएंगे सर के बनाएंगे ठीक है यहां पर यह क्या बन गया यहां से एक चीज आएगी ठीक है कलेक्टर मतलब जहां पर कलेक्टर का कहानी यहां से निकला हमेशा एमिटर के पास होता है एरो एमिटर के पास होता है अभी एरो दो होता है यह जहां पर यह इस पर यह दोनों होगी वह बेस तुझा अपर एरो दिखा वह एमिटर उसके बाद उसका कलेक्टर जहां पर सारे चीज़े को गी और जिस पर यह दोने चीजे करें होगी यह क्या होगा वह बेस होगा यहाँ अभी प्यस्क्रेश करते पी एन पी मतलब बेस की तरफ एरो है इसका मतलब वह पी एन पी है क्या है और अलटा हो जाएगा खट यह तो अंदर की तरफ यह बेज पी इंप पानी पी-पी-पी ठीक है तो पी अंदर की तरफ और उलटा एं पी-ण करेक्शन कर लेंगे जिनके बुक में राइट है वह प्रीस करेक्ट कर लेंगा यहां पर देखो उसका कंस्ट्रक्शन तो आप लोग को एक ही कंस्ट्रक्शन पढ़ाए जाएगा एंपिन का सेम आप लोग पी एंपि के लिए पड़ सकते हो देखो एक छोटा सा पी टाइप अपन चोटा सा लेर लेते पी टाइप का और उसको दो एंट के बीच में सैंविच कर देते क्या कर देते सैंविच कर देते उसके बाद में पी कैसे बनाओगे पी बनाने के लिए एक चोटा सा एंड लेंगे और उसके आगल बगल में हम लोग बड़ा बड़ा पी ले लें ठीक है अपना pjt यहां कोई गैरंटी कि नहीं है फेल भी हो सकते हो थेकर अभी देखों हमें में इसको टू डायोड एनवरजी ने क्यों बोला घ्या है तो अभी यहां पर देखना इसको मैं ऐसे बना रहा हूँ यह था अपना N-type, यह था P-type, यह था N-type, क्या इसको मैं ऐसे बना सकता हूँ, यह रिखो, यह N, N मतलब line होती है, P मतलब arrow होता है, फिर यहाँ पर arrow और यहाँ पर line, एक diode, दो diode, क्या बन गया यह, फिर से यहाँ पर देखो, नाम उल्टा दिया है, PNP और यह हो जाएगा, N-P-N, ठीक है, तो यह अपना बन गया, दो diode का use करके हम लोग क्या बना सकते है, transistor बना सकते है, अगर मुझे बनाना हो, P, N, P, तो मैं कैसे बनाऊँगा, P में क्या होगा भईया, P अपना base ऐसा होगा, N मतलब ऐसा, फिर यहाँ से अपन, यह हो गया अपना, समझ में आगई कहानी, तो देखो, emitter क्या होता है, base क्या होता है, collector क्या होता है, base बहुत ही छोटी होती है, lightly doped होती है, emitter बहुत ही heavily doped होता है, और थोड़ा सा लाज होता है, उसमें majority charge carrier, majority charge carrier के वाज़े से current flow होता है, collector जहाँ पर सारी चीज़े collect होती है, और वो comparatively size moderate होती है, doping क्या होती है, moderate होती है, yes, deflection region क्या होता है, जहाँ पर जो base और अपना emitter, emitter, base collector, तो यह क्या बन गया, यह बन गया, EB junction, यह क्या बन गया, BC junction, yes, EB junction, BC junction, तो यह deflection layer कहां-कहां बनेगा, emitter base junction पे और base collector junction पे, कौन-कौन से current flow करेंगे, emitter से होने आला current, emitter current, base के वज़े से base current, और collector के वज़े से collector current, अभी ध्यान से सुनना, main है अपना emitter current, जो की दो चीज में divide हो जाएगा, base में plus collector में, यह बात याद कर लो, base बहुती छोटा सा है, lightly doped है, तो base में सिर्फ और सिर्फ 5% of emitter current जाता है, और rest 95% off, emitter current कहाँ पर जाता है, collector में जाता है, महलब जो 100 आ रहा है, 100 current आ रहा है, 100 में इसे, पाच current जाएगा base में, और 95 current जाएगा collector में, yes? जाएगे चले, बोलो, इसको भी हम लोग बना सकते है, forward by sing, reverse by sing में, ठीक है, तो इसका मैं आपको वीडियो बैज दूँगा, बाकिया आप लोग इसली इसका समझ सकते हो, कॉन कॉनसी वीडियो बेजूँगा, दो वीडियो बेजूँगा, working of transistor, ठीक है, second वीडियो बेजूँगा, इसका, ये, transistor as a amplifier, दो वीडियो मैं आपको भीजने आ लाओ, transistor as a amplifier, तो प्लीज उन दो वीडियो को देख लेना, और जो ये chapter, जिनको hard लगता है, वो इसको topic को छोड़ सकते है, ठीक, चलो, आगे चले logic gate, last topic for the day, logic gate बहुत easy है, बहुत बच्चों को आता होगा, बहुत बच्चों को नहीं आता होगा, तो उनके लिए logic gate में एक gate है, एक तरीके का gate है, मतलब एक अपने पास एक logic gate है, जहां पर बहुत सारे input आ सकते है, लेकिन single output मिल क्या मिलेगा हमें, एक single output मिलेगा, yes, तो logic gate यहां पर लिखके दिया है, an electronic circuit that handles only digital signal is called as digital circuit and the branch of electronics which deals with the digital circuits are called as digital electronics, अभी define करो logic gate यहां पर दिया है, a digital circuit which with one or more input signals but only one output signal is called as logic gate, तो input में कुछ भी हो, यहां पर देखो, input में कुछ भी हो, output में एक ही चीज़ होगा, ठीक, बहुत पड़िया, अभी यहां पर दो चीज़े होगी, एक होगा high और एक होगा low, जब जब मैं बोलू high, उसका मतलब है one, जब जब मैं बोलू low, उसका मतलब है high signal, जब जब मैं बोलू zero, उसका मतलब है low signal, ठीक, अभी इसके past type के, आपको basic past type के gates पढ़ने हैं, क्या पढ़ने है, past type के basic gates पढ़ने हैं, कौन कौन से है सर्वो gates, पहला gate है, not, लिख लेते हैं, not, and, and or, और not को मिला दिया, and के साथ तो बन गया, and, not को मिला दिया, and के साथ तो बन गया, not, basic thing, not, or, and, उसमें, not को मिला दिया, and के साथ तो बन गया, and, not को बना दिया, और के साथ तो बन गया, not, clear, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हू, and कैसा बनता है, and is made by using not, and, and, nor is made by using not, and, and, or, clear, तो इसमें में क्या क्या निकालना है, इसमें में क्या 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 निकालना है, यहाँ रखना, कोई भी logic gate पूछा, तो क्या करता है logic gate, उसका bullet expression, उसका symbol, और उसका truth table, यह चार चीज होनी चाहिए, यह चार चीज होनी चाहिए, पहला आता है, लिख लो चाहिए तो not gate, not मतलब क्या, this is the most basic gate, it has only one input and one output, तो एक ही input होगा, एक ही output होगा, input is one and output is also one, ठीक है, it produces high output or one if the input is zero, मतलब यह अपने को output में क्या देगा, high देगा, high मतलब one देगा, कब जब input low होगा, जब input low होगा, तो output क्या मिलेगा, आपको high मिलेगा, सर नहीं समझ मार रहा है, मतलब क्या सर, इसको आप लग सीधा बोल सकते हो, it produces a negative version of the input at its output, मतलब यह क्या करता है, उल्टा कर देता है, अगर आप लोगों ने, यह देखो, यह होता है, आपका not, और यह क्या बना दिया है, यह है आपका not, यहाँ पर one दोगे, आपका output में जिरो मिलेगा, जिरो दोगे, तो one मिलेगा, कहानी खतम, यह इसका बोलन एक्सप्रेशन, इसको inverter भी बोला जाता है, क्या बोला जाता है, उल्टा कर देता है, मतलब यह है इसका symbol, विए Input and word कितने combination बन सकते बहिया तो इपने डिजिरलょ ez करनाँ डीजिडल में हमेशा दो चीज़ा ही लेते हैं डीजिडल में हमेशा दो दो चीजे हीलेते है एक रावफन बाइनरी इंका को संजहानाा या। आप लोग सिर्फ जीर और मतलब क्या लिख लो और मतलब एडीशन और मतलब basically और गेट मतलब होता है logical base एडीशन logical एडीशन एडीशन होता है इसका ड्याग्राम ऐसे है मचली की तरह ठीक है यह A और यह B output में क्या मिलेगा output में मिलेगा A प्लस B output में क्या मिलेगा a plus b yes output में क्या मिलेगा a plus b input में क्या क्या दे सकते हो input में क्या दे सकते हो एक तो 1 1 0 0 इसको 0 इसको 1 इसको 1 इसको 0 इतना दे सकते हो कि नहीं दे सकते हो और कोई combination मना सकते हो और कोई combination बनेगा क्या नहीं बनेगा sir a b and y 1 1 0 0 तो आड़ करो 1 plus 1 1 plus 0 1 0 plus 1 1 1 plus 1 2 मतलिक देना 1 plus 1 1 0 plus 0 समझमा कही बात यह आगा अपना AND AND मतलब याद कर लो multiply क्या multiply मतलब इसका symbol ऐसा है सर multiply करना है क्या करना है सर यह इसका bullet expression है मतलब सर wait through table बना लो A, B, Y अच्छे से बनाना तुम लोग यह बना है अच्छे से 1 1 0 0 1 0 1 1 into 1 1 0 into 0 0 1 into 0 0 into 1 0 खातम हो गया multiply करना है हो गया easy easy तो और में क्या करते हो अच्छे से लिख देते हैं नौट में कर देते हो invert और में क्या करते हो addition not में क्या करते हो multiplication याद कर लेना अच्छे से पिर याद येस अच्छे सब्सक्राइब नाट अच्छे से अच्छे से तो क्या देंगे अपन ए प्लस बी फिर यह आउटपूट इसका इंपूट बनेगा और इसको हमें रिजल्ट क्या देगा उल्टा करके देगा एक यह डियाग्रम देखो यह फिर आप लोग यह डियाग्रम देखो इस इस कॉल्ड बफर इसको बफर बुलता है यह रिप्रेजेंट करता है नॉट को दोनों एकी चीज़ है क्या करेगा अब यह है एंड एंड क्या करता था मुल्टिप्ला है देखो पहले एंड का देखेंगे फिर बात में उसको नॉट के साथ और फाइनल आउटपूट दे चीज़ को देखेंगे क्या आता है ध्यान से सुन सुनना फाइनल का लिख देखो वन ओन झीन ये फिटव कि साथ Holmes पन बने मिला और इसको देखा वन और फाइनल क्या मिला आपने को फाइनल यही मिला जीरो वँड़ी मॉण्स समझी बात समझी भात आयना बोलो आयना बोलो मतलब जो भी आपको आप्पूट मिलेगा पहले multiply कर लो और उसको उल्टा कर दो पहले multiply कर लो और फिर उसको उल्टा कर दो 1 into 1, 1 लेकिन क्या लिक होगे 0 0 into 0, 0 उल्टा करोगे 1 1 into 0, 0, फिर करोगे 1 1 into 0 into 1, 0 1 clear? nor get nor get मतलब क्या सर? nor मतलब सेम चीज nor not and or को मिला के बनता है अपना nor कैसा दिखेगा सर? nor मचली के जैसा दिखेगा सर? यहाँ पर आगया buffer आजाएगा आजाएगा buffer और क्या करता है? addition करता है क्या करता है? add करता है add करता है 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1 add करो add करो 1 plus 1, 1 उल्टा करो 0 0, 0, 0, 0, उल्टा करो 1 1 plus 0, 1, उल्टा करो 0 0 plus 1, 1, उल्टा करो 0 यह हो गया अपना output अलिये लो को high करेगा और बाकी सबको 0 कर देगा यह रेखो यह आपर अलि लो को क्या क्या? इसने high कर दिया और बाकी सबको logic समझ में आ गया concept समझ में आ गया देखो यह है आपके लिए लेके आगया है मैं and or, nan, nor, xor, xnor not सब आगे लेके आगया है एक ही बार में याद कर लेना आपका कहानी हो जाएगा एक ही बार में इसका screenshot ले लो उस circle को buffer बोलते है तुम्हारे काम का नहीं है वो ऐसे ही ठीक है नॉलेज दे रहा जनर्नल नॉलेज buffer बोलते है वो है naughty लेकिन बोला जाता है buffer yes चलिए actual में देखो यह है आपके gates ऐसे आपके gates बनते है यह ऐसे gate यूज किया जाता है यह सब gates है यह कौन से and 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 are a chip लगाया जाता है एक चिप के अंदर gates को लगाया जाता है देखो ऐसे gates मिलते है बहुत सरे आप लोग मैर्केट से ले सकते हो आप लोग मार्केट से ले सकते हैं yes so I hope so आपको लेक्चर समझ में आया होगा समझ में आया तो लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना क्यूंकि सारे बायोजी के सारे 15 वन शोट्स क्लास 12 के फिजिक्स के सारे वन शोट्स अविलेबल जाओ देखो पढ़ाय करो फिजिक्स के लिए बहुत दिन आराम से कर सकते हो इंपर्टन टॉपिक बता दिया कम से कम लॉजिक गेट और हिम्मद बची तो तीन अपने पास डिवाइजर से उसमें से एक पुछा जाएगा और हिम्मद बची तो रैटिफार छिक एए और हिम्मद बची तो ट्रांसिस्टर चापटर खतब टॉपिक मैं चापटर स्वो मिल दे नेक्स चाएम बाइवरीवैन टेक केर येस एक एक गेट में क्या है अरे एक गेट समझ में आगगए तो बागए समझ लोगे ना high मिलेगा अगर किसी एक मेंसे input high हो तो A और B मेंसे अगर कुछ भी high होगा तो कुछ भी high होगा तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा तो ह यह यह लिखेंगे इसमें चाहिए इसमें दोनों मेंसे एक हाइ चाहिए तो हाइ मिल गया है टो येस चालिए तो मिलते है नेक्स टाइम बाई बाई एवर्रीवान ठेक केर ठेक है चलो जाओ जाओ पढ़ाही करो मिलते है नेक्स टैम बाई टेक केर अच्छा-च्छे कमेंट कर देना भाया ताकि मैं भी थोड़ा मोटिवेट हो जाओ